नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड के स्कूल में हर शनिवार को होगा क्विज। राज्य के सरकारी स्कूलों में अब हर शनिवार को क्विज प्रतियोगिता होगी। बता दें, प्रदेश में छठी से बारहवीं तक के स्कूलों में ऑफलाइन कक्षाएं शुरू हो चुकी है। इसकी वजह से ऑनलाइन क्लास प्रभावित हुई है। ऑफलाइन क्लास शुरू होने के पूर्व जहां ग्यारह लाख छात्र छात्रा हर साप्ताहिक क्विज से जुड़ रहे थे, वहीं अब सात लाख से भी कम छात्र छात्रा इसमें जुड़ पा रहे हैं। बता दें, इस पर स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग के सचिव राजेश कुमार शर्मा ने झारखंड शैक्षणिक अनुसंधान और परिषद को निर्देश दिया है कि हर सप्ताह ऑनलाइन होने वाला क्विज अब ऑफलाइन भी स्कूलों में लिया जाए। मौसम विभाग के अनुसार आज दिन में मौसम साफ रहेगा। हालांकि शाम से मौसम में बदलाव की संभावना है। इसके कारण आज गुरुवार से शनिवार तक बारिश की संभावना है। बता दें, शनिवार को रांची में मेघ गर्जन और वज्रपात की संभावना को देखते हुए मौसम विभाग ने येलो अलर्ट भी जारी किया है। राज्य के अधिकतम तापमान में अगले दो से तीन दिनों में दो डिग्री सेल्सियस की कमी होने की संभावना है। इससे लोगों को हल्की ठंड का एहसास भी होगा। रांची के दो पूजा समितियों को नोटिस। रांची जिला प्रशासन ने दुर्गा पूजा गाइडलाइन का उल्लंघन करने के मामले में दो दुर्गा पूजा समितियों को नोटिस जारी किया है। बता दें, दोनों पूजा समितियों पर पंडाल का सार्वजनिक उद्घाटन कार्यक्रम कर दिशा निर्देश का उल्लंघन करने का आरोप है। प्रशासन ने 24 घंटे के अंदर स्पष्टीकरण देने का आदेश दिया है। बता दें, कोरोना संक्रमण की स्थिति को देखते हुए झारखंड सरकार ने दुर्गा पूजा गाइडलाइन जारी की है। इसके तहत पूजा पंडाल के उद्घाटन कार्यक्रम पर रोक लगाई गई है। सीएम हेमंत को राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य में छत्तीसगढ़ आने का निमंत्रण। कांके रोड रांची स्थित मुख्यमंत्री आवासीय कार्यालय में बुधवार को सीएम हेमंत सोरेन से छत्तीसगढ़ शासन के संसदीय सचिव सह विधायक विनोद चंद्राकर ने मुलाकात कर राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव 2021 में शामिल होने के लिए छत्तीसगढ़ सीएम भूपेश बघेल द्वारा भेजे गए आमंत्रण पत्र दिया है। इस मौके पर श्री चंद्राकर ने झारखंड सीएम को अवगत कराया कि छत्तीसगढ़ में देश और विश्व की सबसे प्राचीन आदिम सभ्यताएं आज भी जीवित हैं। इन सभ्यताओं के संरक्षण तथा उनके मूल स्वरूप को अक्षुण्ण बनाने रखने की दिशा में छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा कार्य किए जा रहे हैं। रांची हाउसिंग सोसाइटी में बनेंगे पच्चीस हज़ार फ्लैट। राजधानी रांची में जल्द ही हाउसिंग सोसाइटी के पच्चीस हज़ार से अधिक फ्लैट बनेंगे। वहीं बरियातू के चेशायर होम रोड में भी लगभग पाँच हज़ार फ्लैटों के निर्माण की बात चल रही है। दूसरी ओर आवास बोर्ड ने विधानसभा के पीछे सौ एकड़ भूमि पर आवासीय कॉलोनी तैयार करने पर काम पूरा कर दिया है। वहां भी पाँच हजार से अधिक फ्लैटों का निर्माण किया गया है।
गंगा के पानी से गोड्डा लोकसभा क्षेत्र की जनता की बुझेगी प्यास। अब गंगा के पानी से गोड्डा लोकसभा क्षेत्र की जनता की प्यास बुझेगी। बता दें, गोड्डा, दुमका व देवघर में पाइपलाइन के जरिए पेयजल आपूर्ति योजना का टेंडर निकाला गया है। केंद्र प्रायोजित योजना जल जीवन मिशन के तहत साहेबगंज पेयजल स्वच्छता प्रमंडल की ओर से 9 अक्टूबर को टेंडर निकाला गया है। बता दें, इस परियोजना की लागत राशि तीन हजार करोड़ है। इससे 104 किलोमीटर तक पाइपलाइन बिछाकर घर घर पानी पहुंचाने की योजना है। विसर्जन के दिन जगमग करेंगे तालाब। रांची नगर निगम ने विसर्जन की तैयारी शुरू कर दी है। राजधानी के तालाबों को इसके लिए तैयार किया जा रहा है। तालाबों में बैरिकेडिंग की जाएगी। यहाँ बिजली की भी सज सजा होगी और रोशनी की भी इंतजाम रहेगा ताकि अंधेरा होने पर श्रद्धालुओं को किसी प्रकार की दिक्कत का सामना नहीं हो। यही नहीं, तालाबों में रेड रिबन से एक चौहद्दी बनाई जाएगी। इससे श्रद्धालुओं को प्रतिमाओं के विसर्जन में आसानी होगी। बता दें, रेड रिबन वहां लगाए जाएंगे जहां से तालाबों की गहराई शुरू होती है। पूजा की छुट्टियों के बाद जिला बीस सूत्री कमेटियों का होगा गठन। झारखंड में जिला बीस सूत्री कमेटियों के गठन को लेकर कवायद अंतिम चरण में है। बता दें, पूजा की छुट्टियों के बाद शीघ्र ही जिलों में बीस सूत्री कमेटियों की घोषणा की जा सकती है। इसके लिए फार्मूला तैयार कर लिया गया है। इसके अनुसार झामुमो को तेरह जिलों का नेतृत्व मिलेगा। वहीं कांग्रेस को दस और राजद के पास एक जिले की जिम्मेदारी होगी। इसके अलावा जिलों में उपाध्यक्ष को छोड़कर दस लोगों की कमेटी में चार चार सदस्य कांग्रेस और झामुमो के कोटे से होंगे, वहीं एक सदस्य राजद कोटे से होंगे। मुख्यमंत्री हेमंत ने माता रानी से लिया आशीर्वाद। शारदीय नवरात्र की महाअष्टमी के अवसर पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन रांची के हरमू स्थित पंच मंदिर दुर्गा पूजा पंडाल पहुंचे। मुख्यमंत्री ने वहां शीश झुकाकर माता रानी का आशीर्वाद लिया। बता दें, मुख्यमंत्री ने मां दुर्गा से झारखंड वासियों को सुख, समृद्धि, शांति एवं खुशहाली की कामना की। मुख्यमंत्री ने प्रार्थना की कि मां दुर्गा सभी को कोरोना संक्रमण से बचाए, राज्य में अमन, चैन और शांति का माहौल बना रहे। मुख्यमंत्री ने राज्यवासियों को दशहरा पर्व की शुभकामनाएं दी है। झारखंड में कोरोना के चौदह नए केस मिले हैं, जो रांची से सात, पूर्वी सिंहभूम से दो, बोकारो से चार, रामगढ़ से एक शामिल हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या एक सौ छब्बीस है। भारत में कोरोना के नए केस उन्नीस हज़ार एक सौ सतहत्तर मिले हैं। वहीं भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या दो लाख है। भारत न्यूजीलैंड मैच में कोई रुकावट नहीं, रांची के रेडिसन ब्लू में रुकेंगे खिलाड़ी। भारत और न्यूजीलैंड के बीच रांची में 19 नवंबर को होने वाले अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच के दौरान होटल में ठहरने का मुद्दा सुलझा लिया गया है। बता दें, होटल रेडिसन ब्लू प्रबंधन की ओर से कहा गया है कि टीम को ठहरने के लिए होटल में अधिक से अधिक कमरों की व्यवस्था हो गई है। मैच शुरू होने के पहले खिलाड़ियों को बायो बबल में ही होटल उपलब्ध कराया जाएगा।
इधर यह भी पता चला है कि बिहार के जहानाबाद के जिस आईएएस अधिकारी के मेहमानों को होटल रेडिसन ब्लू में ठहराया जाना था, उसके लिए भी अलग व्यवस्था हो गई है। वैज्ञानिक सहायक की बहाली का फिर निकलेगा विज्ञापन। राज्य विधि विज्ञान प्रयोगशाला में छियासठ वैज्ञानिक सहायकों की बहाली के लिए झारखंड राज्य कर्मचारी चयन आयोग ने निकाला विज्ञापन। पिछले दिनों दो दिनों के भीतर ही रद्द हो चुका। बता दें, नियमावली में फेरबदल होना है और स्थानीय प्रतिभागियों को अवसर देना है। राज्य सरकार के आदेश पर नवरात्र के बाद ही नियमावली में संशोधन किया जाना है। यह कार्य शीघ्र होना है, क्योंकि नियमावली में संशोधन के तुरंत बाद ही वैज्ञानिक सहायक के लिए फिर से विज्ञापन निकलेगा। जमशेदपुर को नगर निगम बनाने की मांग। जमशेदपुर को नगर निगम बनाने की मांग जोर पकड़ रही है। बता दें, विधायक सरजू राय इसके पक्ष में मुहिम चला रहे हैं। बुधवार को उन्होंने इसी कड़ी में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद से मुलाकात कर निर्देश देने का आग्रह किया। बता दें, राय ने यह भी बताया कि 2005 में राज्य सरकार ने जमशेदपुर को नगर निगम बनाने का निर्णय किया था। विधानसभा में इस संबंध में प्रस्ताव भी पारित हुआ था, लेकिन यह निर्णय लागू नहीं हो पाया। लोहरदगा से एक दर्जन नाबालिग को ले जा रहा था कोयम्बटूर, आरपीएफ ने रोका। लोहरदगा में मानव तस्करी के एक बड़े खेल का खुलासा हुआ है। बता दें, समय रहते मानव तस्करी को रोका गया है। एक दो नहीं बल्कि एक दर्जन नाबालिग को दूसरे प्रदेश में ले जाने से पहले आरपीएफ ने रोक लिया है। इन नाबालिग को लोहरदगा रेलवे स्टेशन में सुरक्षित रूप से रोका गया। हालांकि इसकी भनक लगने से महिला दलाल मौके से फरार हो गई। शिक्षकों के प्रवरण वेतनमान का आदेश रद्द। प्रवरण वेतनमान में प्रोन्नति के लिए चयनित रांची जिला के 408 शिक्षकों के स्वीकृतादेश को रद्द कर दिया गया है। बता दें, जिला शिक्षा कार्यालय की ओर से इस संबंध में अधिसूचना जारी की गई है। बता दें, रांची डीईओ ने पत्र जारी करते हुए कहा है कि माध्यमिक शिक्षा निदेशक की ओर से माध्यमिक विद्यालय में स्नातक प्रशिक्षित शिक्षकों को प्रवरण वेतनमान में प्रोन्नति के लिए निर्देश दिया गया था। निर्देश के तहत प्रवरण वेतनमान में प्रोन्नति के लिए स्नातक प्रशिक्षित शिक्षकों को नियुक्ति के विषय में स्नातकोत्तर होना अनिवार्य शर्त थी। समीक्षा में पाया गया कि पूर्व में प्रोन्नति के लिए चयनित 408 शिक्षकों में अधिकांश की योग्यता स्नातक प्रशिक्षित है, इसलिए स्वीकृतादेश को रद्द किया जाता है। 17 अक्टूबर को झारखंड बंद। उत्तर प्रदेश के लखीमपुर खीरी में किसान आंदोलन के दौरान हुए वारदात के विरोध में भाकपा माओवादियों ने 17 अक्टूबर को बंद बुलाया है। बता दें, बिहार रीजनल कमेटी के प्रवक्ता मानस ने इस संबंध में प्रेस विज्ञप्ति जारी कर झारखंड, बिहार, उत्तर प्रदेश और उत्तरी छत्तीसगढ़ के सीमांत इलाकों को बंद रखने का आह्वान किया है। बता दें, भाकपा माओवादियों ने सिर्फ आकस्मिक सेवाओं, एम्बुलेंस, दवा और दूध वाहनों को बंद से मुक्त रखा है।
रांची चोपन का विस्तार सिंगरौली तक करने को लेकर पत्र। रांची लोहरदगा टोरी लाइन पर रांची चोपन रांची ट्रेन को सिंगरौली तक विस्तार देने की मांग की गई है। यह मांग राज्यसभा सांसद महेश पोद्दार ने पत्र लिखकर रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव से की है। साथ ही उन्होंने पत्र के माध्यम से पारसनाथ से समेत शिखर विश्वविख्यात जैन तीर्थ स्थल होकर गिरिडीह तक रेल लाइन के बजट आवंटन का भी आग्रह किया है। आज मनेगा टीकाकरण उत्सव। देश भर में टीकाकरण के एक साल पूरा होने के अवसर पर गुरुवार को विभिन्न टीकाकरण केंद्रों में टीकाकरण उत्सव मनाया जाएगा। बता दें, इस दौरान रांची के जिला सदर अस्पताल केंद्र, मोराबादी टीकाकरण केंद्र, एटीआई केंद्र, रेड क्रॉस सोसाइटी केंद्र, आईएमए टीकाकरण केंद्र सहित जिले के सभी सीएचसी में दीप जलाया जाएगा। झारखंड में कैंप लगाकर स्कूली बच्चों का बनेगा आधार कार्ड। राज्य के सरकारी स्कूलों के वैसे बच्चे जिनका अब तक आधार कार्ड नहीं बन सका है, उनका कैंप लगाकर आधार कार्ड बनवाया जाएगा। बता दें, दुर्गा पूजा के बाद जिलों को आधार कार्ड बनाने के लिए कैंप लगाने की व्यवस्था करने का निर्देश दिया गया। इसके लिए सभी जिला शिक्षा अधीक्षकों को जिम्मेदारी दे दी गई है। वे अपने जिलों को वैसे छात्र छात्राएं जिनका आधार कार्ड नहीं बन सका है और आधार नंबर बैंक खाते से लिंक नहीं हुआ है, उसे सुनिश्चित कराएंगे। बिहार झारखंड के बीच 210 मार्गों पर चलेगी बसें। बिहार और झारखंड के बीच आवागमन आसान होने वाला है। बता दें, दोनों राज्यों के बीच 210 मार्गों पर बस चलाने की तैयारी हो रही है। बता दें, पटना से रांची के बीच 500 बसों का परमिट कोटा है, जिसमें चार सौ पैंसठ अभी खाली हैं। इसी तरह पटना से टाटा के बीच 200 में से एक सौ सत्तावन, हजारीबाग के बीच 200 में से एक सौ सत्तावन व देवघर के लिए 125 में से 121 खाली हैं। धनबाद के सिंदरी यूरिया उत्पादन में 2000 से ज़्यादा को मिलेगा रोजगार। धनबाद के सिंदरी स्थित हॉर्ल में फरवरी मार्च 2022 से यूरिया का उत्पादन शुरू हो जाएगा। यह जानकारी हॉर्ल के प्रबंध निदेशक अरुण कुमार गुप्ता ने बुधवार को दी। हॉर्ल सिंदरी में 450 लोगों को प्रत्यक्ष और 150 से ज़्यादा लोगों को अप्रत्यक्ष रूप से रोजगार भी मिलेगा। बता दें, हॉर्ल ही सिंदरी के अलावा गोरखपुर और बरौनी में भी उर्वरक संयंत्र का निर्माण कर रही है। झारखंड में बहत्तर हजार स्वीकृत पदों पर नियुक्ति की तैयारी शुरू। पर्व त्योहारों के अवसर पर एक दूसरे को उपहार देने का पुराना चलन रहा है। बता दें, इस बार झारखंड के बेरोजगार नौजवानों के लिए यह खास उपहार की तैयारी चल रही है। बता दें, झारखंड की हेमंत सोरेन सरकार द्वारा त्योहारों के इस मौसम में बेरोजगार नौजवानों इस नियुक्ति वाले उपहार पर गौर करें तो राज्य में बहत्तर हजार स्वीकृत पद पर नियुक्ति की तैयारी है। बता दें, पहले चरण में छब्बीस हजार शिक्षकों की नियुक्ति होगी। इसके बाद तेरह हजार पारा शिक्षक और तेरह हजार टेट पास अभ्यर्थियों को अवसर मिलेगा।
वहीं स्वास्थ्य विभाग में तीन हज़ार के करीब पारा मेडिकल स्टाफ की बहाली होनी है। बता दें जे एस एल पी एस के तहत करीब उन्नीस सौ पदों पर बहाली की प्रक्रिया शुरू हो गई है। झारखंड में कोरोना गाइडलाइन का पालन कराने वाले पंडाल होंगे पुरस्कृत। दुर्गा पूजा के दौरान शहर के पूजा पंडालों में कोरोना गाइडलाइन व स्वच्छता का पालन हो, इसके लिए रांची नगर निगम ने अनूठी पहल की है। बता दें इसके तहत स्वच्छता व गाइडलाइन का पालन कराने वाले सर्वश्रेष्ठ तीन पूजा पंडालों को रांची नगर निगम सम्मानित करेगा। इसके लिए नगर निगम ने सर्वश्रेष्ठ पंडाल पूजा स्थल प्रतियोगिता का आयोजन किया है। इसका मूल्यांकन करने के लिए नगर ने सहायक नगर आयुक्त शीतल कुमारी की अध्यक्षता में सात सदस्यीय कमेटी का गठन किया है। यह कमेटी दसवीं तक शहर के विभिन्न पूजा पंडालों को भ्रमण कर वास्तविकता देखेगी, फिर उसी आधार पर सर्वश्रेष्ठ पूजा पंडाल का चयन किया जाएगा। बता दें यह प्रतियोगिता कुल सत्तर अंकों की होगी। रिम्स के डॉक्टरों द्वारा निजी प्रैक्टिस करने से रोकने के लिए जासूसी कराने के फैसले का विरोध शुरू हो गया है। बता दें निजी प्रैक्टिस कर रहे डॉक्टरों पर नकेल कसने के लिए गवर्निंग बॉडी सिंह ने भी इस तरह की निगरानी को बेवजह बताया है और कहा है कि अगर निगरानी करानी है तो सरकारी कार्यालय की निगरानी कराए, जहां हमेशा गलतियां होती है। नाबालिग गाड़ी चलाते पकड़े गए तो पच्चीस हजार का चालान। दुर्गा पूजा के दौरान यदि नाबालिग बाइक चलाते हुए गड़बड़ी करते पाए गए तो उनके अभिभावकों पर कार्रवाई की जाएगी। इसके लिए पुलिस की ओर से आदेश जारी किया गया है। बता दें इसमें आयु सीमा अठारह वर्ष या उससे कम निर्धारित की गई है। नाबालिग के पकड़े जाने पर पच्चीस हजार का चालान कटेगा, साथ ही कोविड गाइडलाइन के उल्लंघन का केस भी दर्ज किया जाएगा। बता दें एसएसपी डॉक्टर एम तमिल वानन के आदेश पर जिले में टीम का गठन किया गया है, जो नाबालिग के बाइक या कार चालान पर कार्रवाई करेगी। धन्यवाद। आवश्यक सूचना, दिन भर की तमाम खबर को जानने के लिए शाम पाँच बजे संध्या समाचार अपलोड किया जाता है, जिसे देखना ना भूले। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना भी ना भूले। धन्यवाद।